Inder Kumar Gujral का जन्म 4 दिसंबर 1919 को ब्रिटिश भारत के अविभाजित पंजाब के झेलम जिले में हुआ था। गुजराल 1964 में कांग्रेस पार्टी में शामिल हुए। वह इंदिरा गांधी के करीबी थे और अप्रैल 1964 में राज्यसभा के सदस्य बने। 1975 के आपातकाल के दौरान गुजराल सूचना और प्रसारण मंत्री थे। गुजराल ने 1980 के दशक में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी से इस्तीफा दे दिया और जनता दल में शामिल हो गए। उन्होंने प्रधानमंत्री वीपी सिंह के कार्यकाल में विदेश मंत्री के रूप में कार्य किया। उन्होंने गुजराल सिद्धांत विकसित किया, जिसने भारत के पड़ोसियों के साथ बेहतर संबंधों पर जोर दिया। गुजराल के विदेश मंत्री रहने के दौरान ही इराक और कुवैत के बीच खाड़ी युद्ध भड़क उठा था। इस दौरान उन्होंने वहां फंसे एक लाख सत्तर हजार भारतीयों को विमान से सुरक्षित वापस लाने में सफलता पाई थी। 21 अप्रैल उन्नीस सौ सतानवे को गुजराल संयुक्त मोर्चा से अन्य लोगों के बीच।